वेल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी हुई एक और धमाकेदार और एक्स्क्लोजिव खबर के साथ एक बार फिर हम आप सबी दर्शकों के सामने हाजिर हैं दोस्तों बिग बॉस सीजन 14 की नई कप्तान रूबिना दिलायक का जलवा साफ साफ तोर पर देखा जा सकता है कि रूबिना दिलायक के कप्तान बनने के बाद बिग बॉस सीजन 14 के घर में तीन सबसे बड़े बदलाव हो गये ऐसे ऐसे बदलाव हो गये जिस वज़े से बिग बॉस सी कि कप्तान बनने के बाद रूबिना दिलायक घर में क्या-क्या चेंजिस आया क्या-क्या बदलाव आया आईए हम आपको बताते हैं आज के special report में यही बात पूरे विस्तार से लेकर इसे पहले अगर अभी तक आपने हमारी सबसे पहला जो बदलाव आया वो यह आया कि कोई भी fight नहीं हुई जी हाँ दोस्तों अब तक जब से रूबिना दिलायक बेग बॉस सीजन 14 की नई कप्तान बनी गई है तब से बेग बॉस सीजन 14 के घर में कोई major fight नहीं हुई है यह इस बात को इशारा करता है कि रूबिना दिलायक बेस्ट है रूबिना दिलायक अपने कप्तानी में हर एक काम जो है प्रॉपर तरीके से कर रही है ना सिर्फ प्रॉपर तरीके से करवारी है लोगों से बलकि घर पूरी तरह से अनुशाशित भी कर रही है और साथी साथ दूसरा जो सबसे बड़ा बदलाव आया है रूबीना दिलायक के कैप्टन बनने के बाद वो ये है कि अनुशाशन में सारा का सारा घर जो है अनुशाशित है जी हाँ दोस्तों हर एक सदस्य रूबीना दिलायक के पास आते हैं प्रॉपर तरीके से पूछते हैं कि उन्हें क्या काम करवाना है क्या काम मुने करना है और साथी साथ हर एक सदस्य को प्रॉपर उनके हिसाब से ड्यूटी को एसाइन करने के बाद घर का माहल जो है काफी ख सिजन 14 के घर में कोई भी फाइट नहीं हुई है डिसिप्लीन में रहा है और साथी साथ और भी जादा इंटिटेनिंग हो गया है जी हाँ दोस्तों और भी जादा इंटिटेनिंग हो गया है अब यहाँ पर जो लोग हैं अभी इस वक्त कोई फाइट नहीं कर रहे हैं बलकि एक अलग तरीके से इंजॉय कर रहे हैं बिग बॉस सिजन 14 के घर में और साथी साथ यही आपको देखने को मिलेगा आने वाले दिनों में. वेल दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर निकल करता सामने आ रही थी, सोचा हम आप सभी दर्शकों के साथ शेयर करने हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, तो इस वीडियो को लाइक करें, चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें.